Welcome back to my channel. तो आज हम बनाने वाले हैं सब्जियों की जान गरम मसाला, या फिर आप इसे बिरयानी में भी यूज़ कर सकते हैं, तो आप इसे Biryani Masala भी कह सकते हैं। तो ये बहुत ही एरोमेटिक, बहुत ही फ्रेश गरम मसाला है। तो चलिए हम देख लेते हैं क्या-क्या मसाले मैंने इसमें इस्तेमाल किए हैं। तो देखिए ढेर सारे मसाले का पाउडर करके ही ये हमारा गरम मसाला रेडी होता है। तो ये देखिए दालचीनी मैंने ली है, और अगर आप मेज़र करोगे टेबल स्पून से तो ये थ्री टेबल स्पून यहाँ पे काली मिर्चें हैं, थ्री टे-, थ्री टेबल स्पून ये स्टार फ्लावर्स है, और शाह ज़ीरा है ये, ये भी तीन चम्मच है शाही ज़ीरा टेबल स्पून। यहाँ पे दस से बारह ये हमारी इलायचियाँ हैं, इसी के साथ साथ हरी इलायची है तीस से चालीस, और इसके बाद यहाँ पे थ्री टेबल स्पून आप लौंग ले लीजिए। यहाँ पे मैंने ज़ीरा मैंने डबल क्वांटिटी में लिया है। अगर आप बाकी मसाले जैसे तीन टेबल स्पून दो टेबल स्पून ले रहे हैं तो हमारा जो जीरा है ये डबल होना चाहिए, तो मैंने छः टेबल स्पून लिया है। इसी के साथ साथ ये जावित्री मैंने ले लिया है थ्री टेबल स्पून। यहाँ पे मैंने ये ढेर सारा तेज़पत्ता ले लिया है, और क्वांटिटी में डबल मैंने जैसे कहा जीरा, और ये हमारा हो गया है धनिया, दो धनिया की बीजें हैं, ये भी हम छः बड़े चम्मच ले लेंगे। तो आप ये देखिए सारे मसाले, अभी हम इसे ड्राई रोस्ट कर लेंगे। सबसे पहले मैं यहाँ पे जीरा भून लूँगी, तो ये मैंने जीरा ऐड कर लिया है। धीमी धीमी आंच पे आप इसे भूनिए ताकि इसके जो सारे अरोमाज है ये आपको फील होगा खुद, ये बहुत ही पूरे घर में आपके फ्रेश खुशबू फैल जाएंगी और आजू-बाजू वाले भी पूछेंगे कि आप क्या बना रहे हो, इतनी अच्छी खुशबू आ रही है। तो ये देखिए शाही ज़ीरा भी मैंने इसी में ऐड कर दिया है। अब हम इसे गैस का फ्लेम जो है आपका लो ही रखिए ताकि ये जो मसालों का जो ये ऑयल है ये बाहर आए और ये जले नहीं। इसे कंटिन्यूसली आप चलाते रहिए। एक मिनट के अंदर ये जो हमारे ज़ीरे हैं ये क्रिस्पी होने लगेंगे, तो हम एक मिनट तक इसे बस चला लेंगे और धीमी धीमी आंच पे इसे पका लेंगे। अब हम इसे निकाल लेते हैं ताकि जो मसाले हैं हमारे ये जले नहीं। तो मैंने सारे मसाले इकट्ठे नहीं डाले हैं, जो बहुत ही जल्दी कुक होने वाले हैं वो मैंने पहले ऐसे ड्राई रोस्ट कर लिए हैं। जो ये हमारा धनिया है ये भी बहुत ही जल्दी, उम, क्रिस्पी हो जाता है। तो ये देखिए इसे भी मैं एक मिनट तक ऐसे ड्राई रोस्ट कर लूँगी। ये मसालों का अरोमा इतना अच्छा आता है, इतनी अच्छी खुशबू आती है, तो आपका पूरा घर महक जाता है। घर क्या, आपका पूरा आजू-बाजू का एरिया भी महक जाता है। तो ये देखिए ये मैंने धनिया जो हमारे सीड्स हैं ये भी मैंने निकाल लिया है। इसी के साथ साथ ये जो तेज पत्ते हैं इसे भी हम एक मिनट में ही ये क्रिस्पी हो जाएंगे, कुरकुरे से ये हो जाएंगे। तो ये देखिए ये जो हमारे पत्ते हैं ये भी मैंने निकाल लिया है एक अलग प्लेट में। अब जो हमारे बाकी मसाले हैं जो थोड़ा सा टाइम लेते हैं, थोड़ा सा इट मीन्स डेढ़ मिनट तक ये टाइम लेते हैं पकने में। तो ये देखिए बड़ी इलायचियाँ मैंने जो ली है, दस से बारह ये इलायचियाँ मैंने बड़ी ले ली है, इसको मैंने ऐड कर दिया है। गैस का फ्लेम मेरा स्लो ही है। इसके साथ ये जो दालचीनी है मैंने इसे बारीक कूट लिया है ताकि जब हम इसे ब्लेंड करें तो प्रॉब्लम ना हो। इसी के साथ साथ मैं यहाँ पे काली मिर्चें और जो हमारे बाकी मसाले हैं ये मैं ऐड कर रही हूँ। ये हरी इलायची और लौंग मैं ऐड कर रही हूँ। ये जो मसाला है ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग होता है। इसके साथ साथ मैंने ये जावित्री ऐड की है, इसे बहुत ही अच्छी खुशबू आती है आपके खाने में, बहुत ही अच्छा फ्लेवर, बहुत ही अच्छी फ्रेगरेंस ये दे देता है। तो ये देखिए अब जब ये सारे मसाले जब भुनते हैं तो इसका जो खुशबू होती है वो बहुत ही अच्छी होती है। तो ये आप खुद ही फील करोगे डेढ़ मिनट जब आप इसे कुक करोगे बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी इसकी। तो ये जो सारे मसाले हैं हम इसे ठंडा होने देते हैं। तो ये देखिए हम इसे ठंडा कर लेंगे, गरम-गरम हम इसे ऐसे पीसेंगे नहीं, नहीं तो ये जो मसाले हैं हमारे ये जल सकते हैं। तो ये देखिए कैसे कुरकुरा हो चुका है, ऐसे तोड़ने से ये बारीक-बारीक टूट रहे हैं। और यहाँ पे ये तेज पत्ते भी देखिए ये भी एकदम कड़क हो चुके हैं, ऐसे हाथ से मैं मोड़ रही हूँ तो ये ऐसे टूट जा रहे हैं। तो ये जो मसाले हैं हम ये थोड़ा-थोड़ा करके मिक्सी में घुमा लेंगे। तो देखिए ध्यान रखिएगा कि मिक्सी को आप एकदम से चलाइए नहीं, ऐसे चला के फिर बंद कीजिए, चला के फिर बंद कीजिए, नहीं तो क्या होगा जो आपके ये गरम मसाले हैं मिक्सी घूमती है तो ये गर्म हो जाते हैं, तो ये जल सकते हैं आपके मसाले। तो इसे रुक रुक के आप चलाइए, रुक रुक के रुक रुक के आप चलाइए। तो ये देखिए ये मसाला हो चुका है हमारा रेडी। तो मैंने इसका पाउडर कर लिया है। अब हम इसे छान लेंगे, हम अच्छे से इसे छान लेंगे। और जो भी हमारा छनने के बाद जो मोटा-मोटा बचता है मसाला, हम इसे फिर से एक बार छान लेंगे। सेम प्रोसेस हम ये करते रहेंगे। तो ये देखिए हमारा Homemade Garam Masala रेडी है। आप इसे एयर टाइट कंटेनर में रख दीजिए। आप इसे तीन से चार महीना यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही फ्रेश मसाला है ये। तो आप इसे ज़रूर ये रेसिपी ट्राई कीजिए। आप दोबारा कभी मार्केट से गरम मसाला ख़रीद के नहीं लाएंगे। ये इतना अच्छा होता है और फ्रेश घर पे बना हुआ होता है। हम हमारे सामने ये जो सारे मसाले हैं हम ये ऐड करते हैं। बहुत ही बहुत ही यमी मसाला है। आप प्लीज़ इसे ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो please do like, share and subscribe to my YouTube channel. Thanks for watching. Bye bye.